Self assessment paper one चल रहा था, आज ई सेक्शन करेंगे। ई सेक्शन का जो पहले वाला क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है there is a triangular ground as shown in the figure below. Many children and people are playing and walking in the ground. As we see in the above figure of right angle triangle playground, the length of sides are 5x and 3x minus 1 and area of triangle 60 centimeter cube, centimeter square. ठीक है, find the value of x. अच्छा, यहाँ पर हम लोगों को पहले बोल दिया ये एरिया है, ठीक है, और दो साइड का वैल्यू बोल दिया 5x और 3x minus 1। तो ये टोटल जो एरिया है इसका वैल्यू बोल दिया 60 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग राइट एंगल ट्रायंगल का जो एरिया है वो हम लोग यूज कर रहे हैं, half into area of right angle triangle, half into base into height. तो एरिया 60 दे दिया, हाफ बेस क्या हो गया, ये वाला बेस है तो ये 5x है, 5x into ये वाला हाइट है 3x minus 1। यहाँ से 5 5 काट सकते हैं, यहाँ इधर लेके आइए तब काट लीजिए, ये 12 हो गया। तो फाइनली ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ये दो इससे इसके संग मल्टीप्लाई हो जाएगा, हो जाएगा 24। एक्स यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस एक्स आ जाएगा, सब एक तरफ ले लेते हैं, ये इधर ले लेते हैं, तो three x square minus x minus twenty four equal to zero. तो फैक्टराइजेशन करते हैं, ये 24 को अगर फैक्टराइज करेंगे क्या आ जाएगा, बारह दो सिक्स दो थ्री, और इधर ऑलरेडी सामने में एक तो थ्री है, तो ऑलरेडी एक तो थ्री है, तो ये नाइन हो गया और इधर एट हो गया, ये दोनों को माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा। तो three x square minus nine x plus eight x minus twenty four is equal to zero. X three x common ले लिया तो एक्स माइनस थ्री हो गया, प्लस इधर एट कॉमन ले लिया, एक्स माइनस थ्री हो गया इक्वल टू जीरो। तो एक्स माइनस थ्री एक तो फैक्टराइजेशन का एक तो फैक्टर हो गया ये और एक तो फैक्टर हो गया ये इक्वल टू जीरो। तो फाइनली यहाँ से x equal to either three आएगा, मतलब एक्स माइनस थ्री जब जीरो आएगा तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा थ्री, या three x minus plus eight equal to zero आएगा तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा eight by three minus eight by three.
तो यहाँ से हमको x का दो वैल्यू मिल गया, लेकिन यहाँ पर अगर x का वैल्यू ये वाला बैठाएंगे एट बाई थ्री तो ये माइनस आ जाएगा, तो आपका लेंथ कभी भी माइनस नहीं होता, तो इसके लिए ये ये नेगेटिव कभी नहीं होता, तो ये not equal to eight by three आ जाएगा, माने माइनस का वैल्यू हम लोग इग्नोर करेंगे। तो फाइनली x का वैल्यू आ गया कितना, थ्री। तो यहाँ पर हम लोगों को पूछा था वैल्यू ऑफ x, तो x इक्वल टू थ्री आ गया, ये कैंसर हो गया ये वाला, ठीक है। दूसरा बोला है find the length of A C, A C का लेंथ पूछा है, ये एक बार इधर कॉपी कर लेते हैं। ए सी मतलब हो गया कौन सी वाला, ये वाला, इसका लेंथ पूछा है। तो पहले ये x इक्वल टू कितना आ गया था, थ्री आ गया, x का वैल्यू थ्री आया था। तो फाइनली जो राइट एंगल ट्रायंगल है इसका क्या क्या वैल्यू हो जाएगा, ये फाइव इंटू थ्री आ जाएगा, तो फाइव इंटू थ्री करने से फिफ्टीन आ गया, इधर फिफ्टीन हो गया, इधर भी फाइव इंटू थ्री ये थ्री है, माइनस वन मतलब nine minus one equal to eight आ जाएगा, तो इधर आ गया एट, तो ये वाला साइड क्या आ जाएगा, पाइथागोरस से हम लोग करेंगे तो ये वाला अगर नाम दे देता है ए सी बी, तो ए सी क्या आ जाएगा, root over eight square plus fifteen square, ठीक है। तो क्या आ रहा है देखते हैं, सिक्सटी फोर और इधर हो गया टू टू फाइव, तो इसको ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, रूट ओवर नाइन हो गया, इधर हो गया एट, इधर टू, तो ये कितना का आता है, ट्वेंटी सेवन का आता है, रूट करने से ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, तो ट्वेंटी सेवन ये वाला ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, तो ए सी का वैल्यू क्या आ जाएगा, ये ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, मीटर में सब था ना सेंटीमीटर में था, सेंटीमीटर, तो ये सेंटीमीटर हो गया, इसका वैल्यू हो गया ट्वेंटी सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा ट्वेंटी नहीं सेवनटीन हो जाएगा, ये वाला पंद्रह है तो, तो ये सात आएगा, वन बाई वन आ जाएगा, सत्रह आ जाएगा, तो सत्रह सेंटीमीटर हो जाएगा इसका वैल्यू, ठीक है, एसी का। फिर बोला ए बी का कितना वैल्यू है, ए बी हो गया ये वाला, तो ये वाला तो पहले ही निकाल लिया था, ये वाला पंद्रह था, तो ये वाला आ जाएगा पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा फिर बोला perimeter of A B C, इसका पेरीमीटर पूछा है, तो ये वाला हुआ था सत्रह, ये वाला पंद्रह और ये वाला एट, तो इसको ऐड कर देते हैं, सत्रह फिफ्टीन प्लस एट, तो कितना आ जाएगा, ये सात सात बीस हो गया, इधर दिस चालीस, तो चालीस सेंटीमीटर हो जाएगा, तो ये इसका एरिया हो गया, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट देखते हैं।
अच्छा, ट्वेन-, अ, 37 में बोल रहा है ये वाला जो इन्फॉर्मेशन दिया है इसका उतना ज़रूरत नहीं है, हम लोगों को यहाँ से पढ़ने से हो जाएगा, यहाँ से, ठीक है। यहाँ पर कैसे जो एरोप्लेन है वो कैसे, अ, एक जग-, एक जगह से दूसरे जगह जाता है, कहाँ से इंफॉर्मेशन आता है, ये सब डिटेल्स दिया है। ये हम लोगों का, अ, मैथ में उतना ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हम लोगों को जो कैलकुलेशन करना है यहाँ से आ जाएगा। देखिए क्या बोला है, at a given, uh, instance A T C, A T C मतलब हो गया यहाँ पर दे दिया ये जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल, जहाँ से हम लोगों को इंफॉर्मेशन मिलता है, माने पायलट को इंफॉर्मेशन मिलता है। तो find that the angle of elevation of an aeroplane from a point on the ground 60 degree. तो बोल रहा है कहीं ऐसे एक ठो प्लेन है जहाँ से इसका ये जो एंगल है ये 60 डिग्री हो रहा है। After 30 second it observe, it is observe that the angle of elevation change to 30। तो 30 सेकेंड बाद इसका एलिवेशन 30 हो रहा है, मतलब 30 हो रहा है मतलब कोई भी प्लेन यहाँ पर रहेगा, यहाँ से अगर इसका 60 होगा तो ये इधर जाएगा तभी इसका 30 आएगा, क्योंकि एंगल तो छोटा हो रहा है, मतलब इधर नहीं जा रहा है, इधर होने से तो एंगल बड़ा हो जाएगा। तो हम लोगों को मतलब ये जो 30 डिग्री बोला है मतलब एरोप्लेन इधर जा रहा है, इधर, इध-, इधर मूव कर रहा है। तो ये, अ, जो ग्राउंड है उससे 30 डिग्री में ये जो एंगल है ये 30 डिग्री कर रहा है। कितना, अ, सेकंड बाद? 30 सेकंड बाद। ये 30 सेकंड में मतलब यहाँ से यहाँ तक जाने में 30 सेकंड लगा, ठीक है। अच्छा, फिर क्या बोल रहा है, height of the plane remaining constantly 3000 root three metre, मतलब ये जो हाइट है प्लेन यहाँ पर है, फिर यहाँ पर था, यहाँ पर पहले था, यहाँ पर अभी सेकंड टाइम आया, तो ये ऑलवेज जो हाइट है ये मेंटेन कर रहा है कितना, 3000 रूट थ्री, ये भी 3000 रूट थ्री। फिर अभी डिटेल्स बोल रहा है क्या, draw a neat labelled figure to show the above situation diagrammatically, ठीक है। तो ये डायग्रामिकली सिचुएशन हो गया, मतलब ऐसे इसका ड्राइंग आएगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बोल रहा है what is the distance travel by the plane 30 second. अच्छा, 30 सेकेंड में कितना ट्रेवल कर रहा है, तो ये ड्राइंग नीचे ले लेते हैं।
थर्टी सेकेंड में कितना ट्रेवल कर रहा है, ये वाला कितना जा रहा है वो पूछा है। तो थर्टी सेकेंड में जो ट्रेवल कर रहा है, पहले ये जो ट्रायंगल है, ये जो ट्रायंगल है, इसका नाम अगर देना है तो दे दीजिए A B C D E, यहाँ पर भी दे देता है A B C D E. तो यहाँ पर बोल रहा है ये जो सी सी ई जो डिस्टेंस है ये निकालना है, माने distance travel by thirty second, कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है ये निकालने बोल रहा है। तो पहले तो ये ट्रायंगल ले लेते हैं क्योंकि इधर एक तो साइड है और ये मेजरमेंट ले लेते हैं। तो in triangle A B C, ये जो ट्रायंगल है इसका टेन अगर निकलता है, tan thirty sixty equal to क्या आ जाएगा, परपेंडिकुलर, मतलब A C by B C, ये बाई ये वाला। तो ये वाला तो हम लोगों को पता नहीं है, ये वाला रख देते हैं। ए सी का पता है, ए सी क्या है, ये वाला, तो three thousand root three by B C, और इसका वैल्यू क्या है, इसका रूट थ्री होता है, ये सिक्सटी का वैल्यू रूट थ्री होता है, तो रूट थ्री बोथ साइड से कट गया तो बी सी आ गया थ्री थाउजेंड, ठीक है। अगर थ्री थाउजेंड बी सी हो गया, ये वाला इतना मीटर, कितना था यूनिट सबका मीटर, तो ये मीटर हो गया। फिर हम लोगों को ये जो ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल का टेन निकल रहा है, in triangle B D E का निकल रहा है, इन ट्रायंगल बी डी इसका टेन निकल रहा है, टेन थर्टी हो जाएगा। टेन थर्टी इक्वल टू क्या, परपेंडिकुलर बाई बेस, तो परपेंडिकुलर कितना हो गया, B D D E, D E by B E, तो बी ये वाला कितना है, ये भी सेम चीज है, ये वाला बाई बी ई, ये कितना हो गया वन बाई रूट थ्री। तो finally B E equal to आ गया क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने से नाइन थाउजेंड इतना मीटर। तो बी ई इक्वल टू आ गया मतलब ये टोटल, और ये वाला थर्टी, मतलब ये थ्री थाउजेंड हो गया था, ये B C equal to three thousand हो गया था, और ये टोटल वाला कितना है नाइन थाउजेंड। तो ये वाला क्या हो जाएगा, सी ई, सी ई आ जाएगा, C E nine thousand minus three hundred three thousand, तो ये आ जाएगा सिक्स सिक्स थाउजेंड मीटर, ठीक है। ये वाला आपका सिक्स थाउजेंड मीटर आ गया आंसर।
अच्छा चलो नेक्स्ट, इसमें बोला है keeping the height of the constant during the above, uh, flight it was observe that after इतना second the angle of elevation change 45, how much it distance travel in the in this duration. ठीक है, तो यहाँ पर बोल रहा है जो इस पोजीशन में जब पहले था, माने मतलब ए बी सी जो ट्रायंगल था, ऐसे ए बी सी ट्रायंगल था, तो यहाँ से पहले thirty degree sixty degree angle था, ठीक है, तो सिक्सटी डिग्री से ये थोड़ा सा कम होना चाहिए, सिक्सटी डिग्री के लिए ये, ये होना चाहिए, ये सिक्सटी डिग्री है। तो तब क्या ये वाला हाइट था ये वाला, और ये वाला डिस्टेंस था थ्री थाउजेंड। अभी बोल रहा है आफ्टर fifteen root three minus one जो सेकेंड है इसमें ये फोर्टी फाइव डिग्री एलिवेशन कर रहा है, मतलब यहाँ पर पहले तो थर्टी डिग्री हुआ था, अभी ये फोर्टी फाइव हो रहा है, मतलब यहाँ पर ऐसे कुछ ये डिस्टेंस कवर कर रहा है। तो ये जो डिस्टेंस है ये इतना सेकंड में कवर कर रहा है, fifteen root three minus one. तो ये डिस्टेंस क्या होगा वो पूछ रहा है, माने ये जो डिस्टेंस है ये वाला डिस्टेंस, मतलब ए बी सी अगर नाम दे दे और एक्स वाई नाम दे दे, तो हम लोगों को पूछा है ये सी एक्स क्या होगा, सी एक्स क्या होगा, सी वाई, सी वाई क्या होगा डिस्टेंस। तो सेम चीज करते हैं, तो ये वाला जो ट्रायंगल है इसका निकाल लेते हैं, तो tan forty five in triangle B X Y, B X Y का टेन फोर्टी फाइव क्या हो जाएगा, ये वाला बाई ये वाला, तो X Y by B X B Y, ये वाला वन हो गया, ये वाला भी ये है, ये लेंथ और ये लेंथ एक ही है, तो ये थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड हो गया, थ्री थाउजेंड थ्री हो गया बी वाई। तो finally B Y equal to क्या आ गया, ये वाला इतना मीटर। तो हम लोगों को चाहिए सी वाई, सी वाई, तो सी वाई क्या हो जाएगा, C Y, C Y equal to की टोटल से ये वाला निकाल देंगे, मतलब ये टोटल बी वाई है, इससे बी सी निकाल लेंगे, माइनस कर देंगे, तो बी वाई हो गया ये वाला माइनस ये वाला हो गया कितना थ्री थाउजेंड, तो फाइनली थ्री थाउज़ेंड कॉमन ले लीजिए, रूट थ्री माइनस वन यही आ जाएगा, ठीक है। ये आपका डिस्टेंस आ जाएगा। और दूसरा तरीके से भी कर सकते हैं, इतना सेकंड में, मैंने पहले जो आया था थर्टी सेकंड में कितना जा रहा था ये वाला, तो इतना सेकंड में कितना आएगा, माने हम लोग अगर यूनिटरी मेथड से करेंगे उससे भी हो जाएगा, क्योंकि थर्टी सेकंड में हम लोगों को मिल गया था सिक्स थाउजेंड, तो यहाँ से ऐसे भी कर सकते हैं, थर्टी सेकंड में थ्री सिक्स थाउजेंड मीटर जा रहा था, तो एक में कितना आएगा, नीचे थर्टी आ जाएगा, और इतना टाइम में कितना जाएगा, तो fifteen root three minus one, तो यहाँ पर fifteen fifteen root three minus one ये आ जाएगा। तो यहाँ से काटते हैं, ये दो हो जाएगा, ये भी दो आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो फाइनली आपका वही आंसर आ जाएगा three thousand root three minus one, इतना डिस्टेंस है, इतना मीटर। ये और ये वाला सेम है, ठीक है, जैसे भी करिए करिए। अच्छा नेक्स्ट बोला है what is the speed of the plane in kilometre per hour, तो स्पीड क्या हो जाएगा, ये जो सिक्सटी आपका छः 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 हज़ार जो मीटर था वो थर्टी सेकेंड में जा रहा था, तो थर्टी सेकेंड में छः हज़ार मीटर जा रहा है थर्टी सेकेंड में, हमको ये इसका ये आपका स्पीड हो गया, speed equal to three hundred three six thousand by thirty हो गया, माने एक मिनट में एक सेकंड में इतना जा रहा है, मतलब स्पीड हो गया। अभी इसको किलोमीटर और घंटा में चेंज करना है, तो ये सेकंड ये आया है मीटर पर सेकंड, ये मीटर और इधर सेकंड है, तो इसको मीटर को किलोमीटर में चेंज करना है और सेकंड को आपका हाइट घंटा में चेंज करना है, आवर में चेंज करना है। तो फाइनली आ जाएगा कितना, ये थर्टी सेकंड है तो इसको थ्री सिक्सटी इंटू सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे, इतना सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये घंटा में चेंज हो जाएगा, और इसको अगर डिवाइडेड करेंगे थाउजेंड से, मीटर से, ये किलोमीटर में आ जाएगा। तो एक एक कट गया, इधर थ्री जीरो कट गया, इधर एक कट गया, इधर अगर दो करते हैं तो कितना आएगा छत्तीस, छत्तीस बहत्तर, फिर इतना किलोमीटर पर आवर, तो ये इसका स्पीड हो गया, ठीक है, seventy seven hundred twenty kilometre per hour. इसको अगर यूनिटरी मेथड से करेंगे एक ही बात हो गया, माने ये चीज़ तो डायरेक्ट हो गया, फॉर्मूला का जानते हैं, और नहीं तो थर्टी सेकेंड में थर्टी सेकेंड में कवर कर रहा है इतना मीटर, एक सेकेंड में कितना आएगा बाई थर्टी। और हम लोगों को सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेकेंड में जाना था, एक घंटे में तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी आता है, माने one hour equal to sixty into sixty second है, तो हम लोग इस सेकेंड में कितना जा रहा है वो निकाल लेते हैं। तो ये सिक्सटी इंटू सिक्सटी ऊपर चला गया, और ये तो मीटर था, इसको किलोमीटर में जाने के लिए थाउजेंड से भाग करेंगे, तो ये चीज़ और ये चीज़ एक ही है, तो आपको यही आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट थर्टी एट में देखते हैं। थर्टी एट में बोल रहा है on a Sunday your parents took you to fair, you could see lot of toys display and you want to them buy Rubik cube and strawberry ice cream for you, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है find the length of diagonal of cube if each edge of measurement इतना। तो कोई भी अगर क्यूब होगा उसका अगर डायगोनल निकालना है तो डायगोनल का फॉर्मूला क्या होता है, ये क्यूब है, हर एज बोल दिया मतलब सब साइड में सिक्स सिक्स करके सब साइड है, तो जो छः साइड मिलता है वो सिक्स सिक्स करके, तो इसका डायगोनल क्या हो जाएगा, diagonal equal to root over ये जो तीन साइड है इसका ऐड होता है, मतलब six square plus six square plus six square. तो ये ये एक्चुअली ओरिजिनल फार्मूला नहीं है, माने ये फार्मूला यहाँ से आया, तो फार्मूला होता है थ्री रूट साइड, तो ये यहाँ से ही आता है, ठीक है। तीनों साइड का स्क्वायर करके ऐड करना है, तो डायरेक्ट यहाँ से भी आप लोग लिख सकते हैं three root side, root side मतलब अच्छा ये वाला फॉर्मूला ये नहीं है, ये उल्टा हो जाएगा, माने side into side into root three ये है, क्योंकि यहाँ से ही आता है वो वाला, तो साइड हो गया सिक्स रूट थ्री इतना आपका मेजरमेंट क्या है, मैंने कुछ ये दिया है सिक्स सेंटीमीटर, तो ये सेंटीमीटर आ जाएगा, तो यहाँ से ही एक्चुअली निकलता है। ये क्या हो जाएगा थ्री इंटू सिक्स स्क्वायर, तो रूट, तो सिक्स बाहर निकल जाएगा, तो रूट थ्री अंदर पड़ा रहेगा, तो इतना सेंटीमीटर हो गया। तो डायरेक्ट फार्मूला से भी कर सकते हैं, फार्मूला है साइड इंटू रूट थ्री, ठीक है। ये आपका डायगोनल का है। अगर ये क्यूब नहीं होके क्यूबॉइड होता, मतलब अलग अलग साइड होता, तब क्या हो जाता, समझ लीजिए इस टाइप का हो गया एक तो, एक तो ये ज़्यादा है बड़ा, ये ऐसे हो गया, इस टाइप का हो गया। क्यूबॉइड मतलब हर साइड अलग अलग है। तो एक तो समझ लीजिए ए है, ये बी है, ये सी है, तो क्या होता है फॉर्मूला तब ये यूज़ करना था, ये मदर फार्मूला है। मदर फार्मूला मतलब ये ओरिजिनल फार्मूला जो होता है ये वाला होता है। तो हर साइड का स्क्वायर करके आपको ऐड करना है, उसके बाद वो रूट करना है, तब इसका डायगोनल मिल जाएगा। डायगोनल मतलब ये जो ट्रायंगल माने यहाँ से अगर अंदर में थोड़ा सा करेंगे तो समझ लीजिए इस टाइप का होगा, इस टाइप का हो गया। तो डायगोनल मतलब ये साइड से यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक एक ठो लाइन खींचना है, वो डायगोनल हो गया है अंदर में, ठीक है। ये थ्री डी में है तो ये थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा, दिमाग में सोचना पड़ेगा, तब कैसे माने इमेजिन करना पड़ेगा, ठीक है। तो नॉर्मली हम लोगों का डायगोनल तो स्क्वायर का ऐसे होता है, तो ये भी ऐसे है, लेकिन इस, इस जो पॉइंट से अंदर का पॉइंट तक ये जाएगा, तो ये डायगोनल ये वाला आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। What is the curve surface area of hemisphere if the base radius बोल दिया ये वाला, बेस का रेडियस ये है, तो हेमिस्फीयर क्या हो जाता है, ये आधा गोला, ठीक है। तो इसका कर्व सरफेस एरिया माने कर्व सरफेस एरिया ये है, टोटल सरफेस ये भी ऐड करना था, लेकिन यहाँ पर ओनली कर्व सरफेस बोला, मतलब ये वाला। तो पहले जो हम लोग का पूरा कर्व का होता है, माने आपका क्यूब का सरफेस एरिया होता है वो फोर होता है पाई आर स्क्वायर टोटल का, टोटल का। तो ये हाफ है, मतलब हाफ हो गया, मतलब इसका हाफ हो गया, मतलब डायरेक्ट भी कर सकते हैं, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर. तो curve surface area of hemisphere हो जाता है ये वाला, तो यहाँ से ही हाफ करके ये निकालता है, तो वैल्यू बैठा देते हैं, आर इक्वल टू दे दिया सेवन, तो सेवन इंटू सेवन हो गया, काट देते हैं, तो फाइनली ये हो गया सात दूने चौदह, चौदह करेंगे तो ये ट्वेंटी टू ऊपर लिख लेते हैं, ये रहेगा ठीक, ये एट हो गया, इधर हो गया two, two eight, eight zero three, तो थ्री जीरो एट इतना मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ये कर्व सरफेस एरिया आ जाएगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। इसमें बोला find the total surface area of cone with hemisphere ice cream if height of height and radius of the cone इतना इतना रिस्पेक्टिवली। तो अभी आइसक्रीम का टोटल सरफेस एरिया पूछा है, मतलब ऊपर में हेमिस्फीयर है ऐसे और नीचे में आपका कोन है, है। तो यहाँ पर बोल दिया रेडियस बोल दिया, रेडियस इक्वल टू दे दिया ट्वेंटी फोर और रेडियस दे दिया सेवन और हाइट ऑफ द कोन बोल दिया ट्वेंटी फोर, मतलब यहाँ से जो हाइट है ये वाला बोल दिया ट्वेंटी फोर, ये जो हाइट है ये वाला कोन का जो हाइट है। अच्छा तो यहाँ कर्व सरफेस एरिया दो आएगा, एक तो इसका और एक तो ऊपर वाला का, तो दोनों का कर लेते हैं अलग अलग करके। तो इसका कर्व सरफेस एरिया कितना है पाई आर एल, ये जो कोन का है सरफेस एरिया ये पाई आर एल होता है, और ऊपर वाला हेमिस्फीयर का curve surface area two pi R square. तो ये एल क्या है, एल है ये जो लेटरल हाइट है ये वाला लेटरल सरफेस है या लेटरल हाइट बोल सकते हैं, ये जो होता है ये वाला। तो ये कैसे आएगा, ये हम लोगों का जो ट्रायंगल होता है इस टाइप का, तो ये रेडियस है, रेडियस सेवन बोल दिया था और ये हाइट बोल दिया था ट्वेंटी फोर, तो ये हाइपोटेनियस निकालना पड़ेगा, तो पाइथागोरस से हाइपोटेनियस निकाल लेते हैं, तो root over twenty four square plus seven square, तो आ जाएगा कितना, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर करने से कितना आएगा देखते हैं, चार चार सोलह और इधर नाइन, इधर हो गया एट, इधर हो गया फोर, तो फाइनली सिक्स, आठ आठ सोलह सत्रह, five, five seven six plus forty nine, तो इधर हो गया फाइव, इधर हो गया फाइव, तो ये दो हो गया, इधर हो गया छः, तो ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो ये जो लेटरल सरफेस है ये ट्वेंटी फाइव आ गया, ये वाला ट्वेंटी फाइव आ गया, माने ये वाला, और ये चौबीस है ये वाला, ठीक है। तो यहाँ से अभी यूज़ करेंगे तो पहले तो पाई आर कॉमन ले लेते हैं, पाई आर कॉमन लेने से एल प्लस टू आर आ गया, twenty two by seven into R का वैल्यू यहाँ पर सेवन है, ये जो सेवन था तो सेवन दे देते हैं, एल इक्वल टू आ गया पच्चीस और two, two into R, R equal to आ गया सेवन, तो फाइनली आ गया ये सेवन सेवन कट गया तो ट्वेंटी टू हो गया, और इधर आ जाएगा कितना ट्वेंटी फाइव प्लस ये चौदह, तो ट्वेंटी टू इधर हो गया नाइन और इधर हो गया थ्री, बाईस से करेंगे कितना आ जाएगा thirty nine in twenty two, तो ये हो गया अठारह, इधर छः सात, सेवेंटी एट, फिर से एट हो गया, सात सात चौदह पंद्रह पाँच एट, तो एट फाइव एट आ जाएगा। ये आपका एरिया आ जाएगा। एरिया ना क्या बोला था, surface area, total curve surface area, total, total surface area, तो कर्व सरफेस भी बोलते हैं कि ये टोटल सरफेस एरिया इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, एट फाइव एट, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। अच्छा, इसमें बोला है find the volume of cube if length of diag, uh, edge is seven. तो कोई भी, uh, क्यूब का जो क्यूब ऐसे हो गया, इसका सेवन सेवन बोल दिया सब साइड, ये भी सेवन, तो इसका वॉल्यूम पूछा है, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाता है साइड क्यूब, ठीक है। ये आपका क्यूब का, क्यूबॉइड का क्या होता है, क्यूबॉइड का तीनों साइड का इनटू, मतलब अगर साइड है ए बी सी तो इसको इनटू करेंगे तो ये वॉल्यूम निकलता है। ये क्यूबॉइड का है जिसका हर साइड अलग-अलग होता है और ये इक्वल है सब साइड, तो साइड का क्यूब हो गया। मतलब यहाँ से ये आता है, अगर सब साइड इक्वल हो जाएगा ए ए ए हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, ए क्यूब। तो वही चीज़ हो गया, यहाँ पर ए क्यूब आता है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं V equal to three से सेवन क्यूब, तो सेवन सेवन आपका फोर्टी नाइन हो गया, और फिर सेवन से करेंगे सात नंग तिरसठ थ्री आते छः, चार छः चौबीस, और इतना आ रहा है, सात चार सत्ते अट्ठाईस, और इधर छः थर्टी फोर, तो ये आ जाएगा इतना सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि वॉल्यूम का क्यूब होता है, स्क्वायर का आपका जो एरिया होता है उसका स्क्वायर होता है, वॉल्यूम का क्यूब होता है यूनिट, तो ये क्यूब आ जाएगा थ्री फोर थ्री क्यूब, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट। अच्छा ये सेक्शन तो ख़त्म हो गया, दूसरा ये लास्ट सेक्शन था, सेल्फ असेसमेंट का लास्ट सेक्शन था, तो सेल्फ असेसमेंट टू का नेक्स्ट वीडियो से करेंगे। Okay, thank you.